हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं कि अब तक के बाड मेर की सबसे बड़ी एवं सगन कोविट सुरक्षा कारेक्रम के तहट बाड मेर शहर वह आसपास के इलाकों में 20,000 कोविट सुरक्षा कीट का विदरन किया जा रहा है इस किट में एक परिवार के लिए परियाप्त फेस मास्वा सानिटाइसर है कोरोना महारी के इस संकट की समय में राजिसान पुलिस हमारी सुरक्षा विवस्ता में दिन रा तैनात है लोगनावन का पालन करवाना हो या इन विशम परिस्तितियों में हमारे शहर की सुरक्षा की बात ये अपना सर्वस्व हमारे सेवा में अर्पन किये हुए हैं वही होमगार्ट के जवान भी देश सेवा में अपनी सेवाएं दे रहे हैं जो की सरानिया है राठोर्ण ने बताया कि कोरोना को लेकर जागरुपता फैलाने एवं इसकी रोगठाम में शिक्षप एवं शिक्षा विभाग से जुड़े करमचारी भी अपने महत्व पूर्ण योगदान दे रहे हैं इसलिए इन सभी को कोरोना महावारी के प्रकोप से विचाने के लिए कोवर्ट प्रोटेक्शन प्रोग्राम के तृतिय चरन के अंतरगर बाडमे शहर में कारेरत राजसान पुलिस के लिए एक हसार किट, होम कार्ड के लिए एक हसार किट, एवं शिक्षा विभाग के पूर्व पार्षत किशोर शर्मा ने बताया कि कोरोना की दूसरी खतरनाक लहर से हम गुजर रहे हैं, साती अब तीसरी लहर आने की संभावनाय जताय जा रही है, उन्होंने शेहर मासियों से अपील की है कि लॉकडाउन का सकताई के साथ पालन करते हुए कोरोना को हराने म पूरा सयोग करें, कॉंग्रेस के कारेकरता वह यूबा साथियों के सयोग से चलाय जा रहे है कोवर्ट प्रोटेक्शन प्रोग्राम स्वास्त बार्ड में सफलता पूर्वक चल रहा है, साथी साथ शेहर वासियों से सभी आवशक सावधानियों को पालन करने की अपील की इस असर पर पूर्व पारशित किशोर शिर्मा, दलित नेता पूर्व यूथ कॉंग्रेस विधान सभा अध्यक्ष नारायन में एकवाल, निम्ब सिंग भाटी, इंटक जिला अध्यक्ष मुलतान सिंग उपस्तित रहे